हेलो फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग कैसे है आप सक फ्रेंट्स आज हम पढ़ेंगे नाइट ऑफ दे स्कॉर्पियन यह जो पोयम है इसमें पोयट को अपने बच्पन की एक घटना याद आ जाती है जब उनकी मा को बिच्छों ने डंक मार दिया था उसी का इसमें वड़न उ स्कॉर्पियन जब मेरी मा को एक बिच्छों ने डंक मार दिया था टेन आवर्स आफ श्टीडी रेन दस घंटे लगातार धीरे धीरे बारिस होती रही है ड्राइवन हिम टू क्राल बिनीत सैकाफ राइस दस घंटे की लगातार बारिस की वजह से उसे चावल के बोरे के न स्कॉर्टिंग इस पॉइजन फ्लाइस आप डायबोलिक टेल इंदर डार्क रूम ही रिस्क दर रेन अगें मा को डंक मारने के बाद जो भी चु था उसे रूम में ही छुपना पड़ा क्योंकि उसके जान का खत्रा था यदि वह दिख जाता तो वह भी बसता बिलकुल भी नहीं दा पीजेंट केम लाइक स्वामाफ फ्लाइस पीजेंट स्किसार मतलब उसके जो गाओं के लोग हैं वे आये लाइक स्वामाफ फ्लाइस मतलब मक्यों की तरह धेर सारे लोग ही कठे हो गए जैसे की मक्यी का जुन्ड हो और इस्वर का नाम बार बार लेने लगे तो पैरलाइस दा इविल वन की जो वो विच्चु है इविल विच्चु को यहाँ पर इंडिकेट किया गया है वह उसे पैरलाइस हो जाए मतलब की वह चलने में आसमर्थ हो जाए विद कैंडल्स एंड विद लैंटर्स कैंडल्स लेके लैंटर्स लेके थ्रोइंग जैंट स्कॉर्पियन सेडो उसको ढूनने लगे वह जो स्कॉर्पियन था विच्चु था जो की एक उस समय दानों क्या प्रूप ले चुका था उसको ढूनने लगे उन्होंने बहुत ढूंडा उसे लेकिन वो नहीं मिला उन्होंने अपने दातों की नीचे जीब को दबा लिया अब देखिए उनको बहुत बुरा लग रहा था कि विच्छुम मिला नहीं बहुत ढूंडा उन्होंने अब देखिए आगे क्या कहते हैं ऐसा मानना भी है कि जब किसी को विच्छु डंक मार देता है तो जितना ही वो चलता है उतना ही जिसको उसने डंक मारा है उसके सरीर में उतना ही पेन होगा उतना ही उसको उसका जहर चड़ेगा ऐसा मानना है उच टाइम भी लोग ऐसा ही मानते थे अब वे मेरी मा को सांतावना दे रहे थे गाहों के जो लोग थे देखिए कैसे कैसे बाते होते हैं गाहों में इसके माध्यम से पोईट ने बताया है कि लोग कहते हैं जो गाहों के लोग मा को देखने आये थे धेर सारी लोग उनके पास बैटके उनको सांतावना दे रहे हैं कि में दस सिन अफ योर प्रिवियस बर्त तुम्हारे पूरो जनम के जो सेंस है मतलब पाप है जो बी बंड अवे तुनाइट वो सब आज खत्म हो जाएंगे वो सब जल जाएंगे वे कहते हैं में योर सफरिंग डिक्रीज दे मिस फॉर्चिन आफ योर नेक्स्ट बर्त ये जो तुम कष्ट सहर ही हो इससे तुम्हारे ये जो कष्ट सहर ही विच्छो के डंक की जो पीडा सहर ही तुम्हारे जो है अगले जनम की जो मिस फॉर्चिन है वो कम हो जाएंगे ऐसा गाँवाले लोग कहते हैं देखिए क्या कहते हैं मेन समाफ आलिविल्स मतलब तुम्हारे जो कुछ पाप वगएरा है कमिया है बैलेंस इन दिस अन्रियल वर्ड इस अन्रियल वर्ड में बैलेंस हो जाएंगे अच्छाईयों के पेच्छा जो अच्छाई है और जो बुराई है उसमें यदि बुराईयां हैं तो बुराईयां तुम्हारी कट जाएंगी विकम डिमनिश्ट पाई यॉर पेना जो तुम्हारा दर्द है वो तुम्हारे बुराईयों को कम कर देगा तुम्हारे जो पाप है उसको घटा देगा मेर पॉइजन प्यूरिफाई यॉर फ्लेस और यह जो पॉइजन है जो तुम्हारे सरीर में बिच्छो के द्वारा गया है यह तुमको सुद्ध कर देगा ऐसा गाओं वाले मा को सामतावना देते है कि तुमको प्यॉरिफाई कर देगा तुम्हारे फ्लेस को मतलब तुम्हारे सरीर के सरीर को मतलब तुम्हारे बॉडी को जो है पवित्र कर देगा फ्लेस ओफ डिजायर मतलब तुम्हारे जो फीजिकल डिजायर है उसको प्यूरिफाई कर देगा and your spirit of ambition they said और तुम्हारी जो इच्छाएं हैं उन्हों वे मतलब कहते हैं गाओं वाले and they sat around और चारों तरफ वे बैठ जाते हैं on the floor with my mother मेरी माँ के साथ जो है बैठ जाते हैं mother in the center center में मा बैठी है गाओं में देखे एकता भी पहले रहती थी बहुत अधिक किसी को कोई भी कश्ट पढ़ता था तो लोग इकठे हो जाते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है अब लोग अपनी में अधिक वैस्ट हो गए है the piece of understanding on each face सब के चेहरे पे एक piece देखती है मतलब सांती देखती है समझदारी की understanding की सब के चेहरे पे सांती देखती है more candles, more lanterns, more neighbor और बहुत मतलब candles है, lanterns है पड़ोसी है, सब है more insects and endless rain कीडे मकोडे और endless rain और लगातार बारे सुए जा रही है उस रात को, जिस रात को विच्छों ने मेरी मा को डंक मारा था उस रात को बहुत अधिक बारिस हुई my mother twist throw and throw मेरी मा जो है twist कर रही है at रही है groaning on the mat, mat पे बैठ के करा रही है दर्द से my father septic rationalist मेरे जो पिता है वो इन सब बातों पे विश्वास नहीं करते है अविश्वास ही है इस सब बातों पे जो लोग कह रहे हैं कि इससे तुम्हारी जो पाप है, sin है वो कम हो जाएंगे और तुम्हारे पूरो जनम में तुम्हारी body जो है पवित्र हो जाएगी मेरे पिता जी विश्वास नहीं करते है rationalist वो तर्कवादी है rationalist में इस तब तर्कवादी septic मतलब अविश्वास ही मतलब इन सब बातों में विश्वास करते है और वो तर्कवादी है trying every curse and blessing powder, mixture, herb and hybrid उन्होंने इन सब बातों पर विश्वास नहीं करते है इसलिए उन्होंने मिक्षर बनाया हाब्स का, हाब्स का मिस्तरर बनाया उन्होंने हाब्स जो हजडी बूटियों का मिस्तरर बनाया He even poured a little paraffin और उन्होंने थोड़ासा kerosene oil, मतलब थोड़ा सा मिट्टी का तेल जो है डाला उन्होंने अपान दब बिटन टो जहां पे जिस टो पे उसे बिचुने डंक मारा था उस पे पिता जी ने धोड़ा सा ओय डाल दिया के रोशिन and put a match to it और इस पिर आग लगा दी मैं तब जरासा उसमें माचेस लगा दिया I was the flame feeding on my mother मैं देख रहा था ये बच्पन की घटना है तो राइटर बता रहा है कि मैं देख रहा था किस तरीके से मेरे माँ की जो उंगली ती जिस पे विच्छो ने डंक मारा था वो जलने लगी I was the holy man performed his rights and the tame the poison I was the flame feeding my mother मैंने देखा कि किस प्रकार से मेरे माँ की जो है उंगली जलने लगी I was the holy man performed his rights to tame the poison with an incantation और मैं देख रहा था कि किस प्रकार से कुछ लोग holy man मतलब पवित्र लोग जैसे कि देखे अभी भी होता ऐसा कि विच्छो ये डंक मार दे तो उसको जाड़ने फूकने वाले भी लोग होते हैं उन्ही की बात कर रहा है यहां पे poet कि मैंने देखा कि कुछ holy man perform his rights to tame the poison with incantation मंत्र के उच्छारण के द्वारा poison जो है उसको कम करने की कोसिस कर रहे थे after 20 hours 20 घंटों के बाद it lost its sting मतलब कि जो sting जो इसने डंक मारा था उसका असर कम हो गया my mother only said मेरी मा ने सिर्फ इतना कहा मेरी मा को relief मिल गया the scorpion picked on me हे स्वार आपका धन्यवाद की scorpion ने विच्छों ने मुझे डंक मारा and spared my children मेरे बच्चों को जो है छोड़ दिया मेरे बच्चे बच गए इस प्रकार से ये जो night of the scorpion poem है ये खत्म हुआ आपको कैसा लगा प्लीज जरूर बताईएगा अधिक से अधिक लाइक and share करिए thank you for watching me हुआ आपकोओ है झास ऑपकु की न είναι कि अदो है के खरोँ दोड़ों यदिवरों